वाहिगुर्ची का खाजसा वाहिगुर्ची की फते पंजाबी ओडी बुक सुन रहे सारे सरोतियानू मेरे मनिंदर कौर वल्लों प्यार परी साच्छी एका सरदार जसा सिंग वल्लों सरदार चड़त सिंग दी सहायता स्तंबर स्तारांसो काट नूरुदीन दी इस दुर्गत दी खबर जद लहौर दी हाकम ख्वाजा उबैद खान नू लगी ताँ उहो एक तकड़ी फौज लेके सरदार चड़त सिंग दे वरुद गुजरा वाले ते चाड़ पया उसनों फिकर पैगया होना है कि नूरुदीन नू होई हार एक तरा हकूमत लहौर दी हार है जिस तों एहमद शाबादशा उसते बहुत नराज होएगा उबैद खान कुछ दिन एमना बाद थैरया सारी हालत दा जायजा लेया अते गुजरा वाले नू जाके रिया अग्गों सरदार चड़ सिंग भी तेयार सी ओह टाक्रेरी डाट गया इस समय विच उबैद खान दी गुजरा वाले ते चड़ाई दी खबर सरदार जसा सिंग आलू वाले नू भी लग गई ओह सरदार जै सिंग नईये हरी सिंग पंगी लेना सिंग सोबा सिंग गुजर सिंग आधी सरदारा नू लेके आपुज़ा अते आउंदे सार ही रात नू एक अजेहा जोरदार हला कित्ता की उबैद खान नू हत्था पैरांदी पैगई अते कबराहट विच अपना तोप खाना, तोपड़े, जंबूरे, अते जंजेला, कोड़े, उंठ अते सारा जंगी समान उत्थे ही छाड़के वाहो दाही लहौर नू उठन सा सिंगा दा लहौर पर कबजा स्तंबर स्तारां सो काट लहौर दे सुबेदार उबैद खान दी इस तरह दी पांच, जद की उस दा तोप खाना ते जंगी समान भी पिछे रह गया अते सिंगा दे हथ आगया एहे अमोलक मौका सी, ओहो उस दे मगर लग तुरे अते लहौर तक दबी गया अते लहौर दे किले विच उसनू जा के रिया मीर मौमद खान दे वेलेतों सिंगा नो एहे चंगा तजर्बा हो गया सी कि सरकारी करमचारी उना दा टाकरा नहीं कर सक दे अते किले अंदर बैठ के वेला टपॉंड दी कार दे हन अते जद दाव लाग दा है ता फिर सिंगा दे विरुद फॉनजा लेके चड़ पेंदे हन आप ता इन्हा लोका ने किले अंदर खाना दाना जमा किता होया हुंदा है जा वपारिया पासों खोग हिंज लेंदे हन पर केरा पह जानना सबतों ज़ादा ओक आम जंतानू हुंदी है जिनादा रुजगार शेरों बार हुंदा है अते उस कमाईते ही उनाने गुजारा करना हुंदा है इस तो बिना स्रीरक लोडा लेई भी उनाने बाहर ही जाना हुंदा है इसलिए सिंगा नो पता सी कि शेर दे लोग इस तकलीफ नो महसूस करके ख्वाजा उबैद खान नो मजबूर कर देनगे कि ओहो खाल से दी इन मानले शेर दे मुख्या नो भी पता सी कि मीर महमूद खान दे वेले सिंग नजराना परवान करके मुड़ गय सन उना नो बैद खान दी पांच तो ए भी ख्याल हो गया सी कि ओहो कोई तकड़ा सूर भी परबंदक नहीं जो सिंगा दे टाकरेते बौता चिर अड़ेया रह सके इसलए उस उते कोई आस ना रखके लहूर दे पतवनते मुख्या ने सरदार जसा सिंग नाल गलबात कार लई अते शेर दे दर्वाजे खाल सा जीनो खोल दते इस तरह लहूर दे लोका दी बेंती परवान कारके सरदार जसा सिंग आलू वालिये दी अगवाई विच विजजई खाल सा दल सच्छ्रिय काल दे जकार गुजाउंदा लहूर शेर विच दाखल हो गया एह खाल सा जी दी पंजाब दी राजता नी दी पहली राजसी फते सी इस नाल एक तरह सिंद तो लेके सतलु ज तक दा सारा पंजाब खाल से जी दे कबजे विच आ गया सरदार जसा सिंग नू सुल्तानुल कौम दी पदवी लहूर उत्ते कबजा हुंदे साथ दाल खाल सादे सरदारा नू माता सुंदरी जी अते नवाब कपूर सिंग जी दे पविख शब्द याद आ गए जो उना ने अनपोल ही सरदार जसा सिंग सबंदी उचारे होए सा माता जी ने जसा सिंग नू दिल्लीतों विधा करन वेले असीस दिती सी की तेरे और तेरी संतान दे अग्गे आसेयाँ वाले चौपदार चलिया करन गे अते नवाब कपूर सिंग ने एक वारी जस्सा सिंग नू तीरज दंदे होए केहा सी, मैंनू इस गरीब निवाज पांथ ने नवाब बना दता है, तैनू की पता पात्षा ही बना देन। अते शुकराने वज्जों गुरू नानक गुरू गोबिंद सिंग ने नाव खाल साजी दा सिक्का जारी किता, जिस विच फार्शी दा एह बन्द उकरिया गया, जो मैं सांस सारां सो दास विच सरहंद दी फते तों बाद बाबा बंदा सिंग ने अपनी मोहर पर उकरवाया स देग तेग अते अटल फते बक्षशा ने गुरू नानक गोबिंद सिंग दिया कुझ लिखारियां दा कथन है कि खाल साजी वलों इस वेले लहोरों जारी किते गए सिक्के पर जो शब्द उकरे होई सन उहो एह सन सिक्का जददर जहांब फजल अकाल मुल्क एहमद ग्रिफ्ट जसा कलाल अर्थात सिक्का चलाया जहान अंदर अकाल पुर्खदी मेहर नाल देश एहमद दा खोल या जसा कलाल ने पर एहे गल मनन विच नहीं सियोंदी के खालसा जीवलों जारी किते गए सिक्के पर अजेहे शब्द उकरे होई होन जो इस तरा दे हों में हैंकड अते हकार्त परे होन अते जिना विच पांथ दे राजसी अते तार्मिक आगू दा अद्दा नाउ लेया गया होई किसे भी अमरितारी सिंग दा अद्दा नाउ लेयना एक परकार्दी गाली है पर इस गुंजलनू गनेश दास वडहेरे ने अपनी किताब चार बाग पंजाब विच साफ कर दता है जित्थे हो लिखदा है कि जद खालसा जीदा देग तेग वाला सिक्का चलन लग पेया अते पुराना मुहमद शाही सिक्का बंध होन लग गा तपंजाब दे कटड़ पंथी मुलाणिया ने कुझ सिक्क्या पर अपनी वल्लों एहे बैत कड़के लादती अते एहे सिक्के एहमद शाह बाश्या नू काबुल पे एज़ती इना नू देख के एहमद शाह बाश्या दी गैरत फड़क उठी अते हो पंजाब पर हला करन लई चाड़ पेया इस लिखत दी मुझूदगी विच होर किसे बहस विचार दी लोड नहीं रह जान दी स्टंबर दे आंत अते अक्तूबर दे अरंब विच लहोर विच दोहरे हाकम सान एक खाल सा जी जिना ने थे नवा कबजा किता सी अते दूसरा अबैद खान जो किले अंदर सी खजाना यी आमिरा दे लेखक अनुसार अबैद खान छेती ही पिच्छो मार गया पर उसने इस दे मरंदी कोई तारीख नहीं दती इसलए ओहो कितना कुछ लहोर के लिए विच बैठा रहा इस सबंदी कुछ नहीं किहा जा सकता अदे आए अठारवा वड़ा कलू कारा जंडे आले दा केरा जन्वरी स्तारां सो बाट हुन खासा जीने लहोर विच एक फोजी दस्ता इस मतलब लई छाट दता की उबैद खाननू के लिए तो बाहर ना निकलन देवे अते सरदार जसा सिंग दुआबा बस्त जालंदर विच जा पुजे अते दुरानी कारिंदिया सादत खान अते सिदीक बेग नू पजा दता एहे वेक के राजा कुमंड चंद कटोचिया चुप करीता कानवलेट के पहाड़ नू खेसक गया उद्धर सरदा चड़ सिंग अते पंगी सरदारा ने लहोरों उत्तर दा इलाका साफ कार दता अते सर्बत खालसे ने विचार करके अगले प्रोग्राम ले गुर्मता किता उन खालसे ने बहुत सारा मैदान ता मार लेया सी पर जो बाकी सी ओ इस करके बिखडा सी के देश विच ही कुझ अजेहे लोक मजूद सन जो दुरानी दे एजंट अते मुखबर बने होई सन अते हर वेले खालसे दा विरोध कार दे सन इना विच जंटे आले दे निरंजनिये कसूरिये खेशगी मलेर कोटली अफगान अते सरहंद दा फौजदार जैन खान जादा सिरकड सन जितनी दे तक एहमद शा बाश्या दे एहे अड़े साफ नहीं सन हुंदे दुरानिया दा खत्रा बनेया ही रहना सी कसूरिया अते मलेरिया दीता शा नाल नसली सांज सी जैन खान नू इत्थे नियत ही एहमद शा ने किता होया सी अते उस दा नौकर सी निरंजनिये महंत आकिल दास नू उन्ज ही सिंगा नाल वैर सी इसली पंजाब विच खाल से दा राज मुकमल करन लई इना अड़ेया नू अपने हथा हेट करना जुरूरी सी पर पता नहीं सी इस विचकी की उंकडा खड़ियां हो जान अते कितनी देर लग जाई एहे भी डारसी के इत्थे हेटली उत्ते हुंदी जार ही देखके खुद एहमद शाही काबलों आ जाए एहे साब सोच के विचार होई के टबर टीर पहला मालवे विच पहुंचा दिते जान अते फेर अटक होके एक तकडा हंबला मारया जाए आते पहल जंडे आले तो किती जाए जो लागे ही बारा को मेलते है खाल से दे इस फैंसले दी खबर सदार जसा सिंग आलू वालीये ते जसा सिंग राम गडिये ने जंडे आले दे महंत आकिल दास नो पहुंचा दती के ओहो बिना शोर श्राबे दे खाल से दी इन मान लवे अते दोनों तीरा अपनी अपनी थाईं सुखी वसन पर इस दे उल्ट आकिल दास ने तेज सांड़नी सवार एहमद शा दुरानी वाल पजादत ते अते सहायता ले बेंती कीती इस वेले एहमद शा अग्गे ही पंजाब वाल चड़ेया आरहा सी इस गल दा आकिल दास नो पिलना दा पता होना है रोहतास पुजण पर एहमद शा नो आकिल दास दा सुनेहा मिल गया इत्थों ही उसनों महंत दीक होर दूसरी चिठी भी मिल गए शा तां पिलना ही सिंगा विरुद दांद पी या पिंदा सी कुझ चोनवे बंद्या नो नाल लेके शा ने बड़ी तेजी नाल जंड़ेयाले नो ताई किती छेती ही पिछों फोज भी आ गई जस वेले सरदार जसा सिंग नो दॉरानी दे इदर आउन दी सू लगी ता उना ने दाल दे सरदारा नो किहा की शा शाइद रात दे वेले उना पर अचानक हला करे इस पर उना सला किती के इस वेले सानू सत्लूजों पार अपने टबरानू किसे सरक्यत थां ते पहुंचा लेना चाईदा है ताकि बेफिकर होके दुरानी नाल से जिसकिए इसला अनुसार उना जंडे आले दा केरा चुक लेया ते सतलूजों पार हो गए इसलाई जद शार जंडे आले पुझा ता सिंग उत्थों हर्न हो चुके सान उद्धर जद पिखन खान मलेरी नुँ पता लगा कि सिंग रायपुर गुझर वालों दखन नु मलेर कोटलें आठ दसा मील दीवित ते हन ता उसनु फिकर पैगया कि शायद उहो मलेर कोटले पर हल्ले दी त्यारी का रहे हन इसलिए उसने सरहंद दे फोजदार जैन खान पासों जो लगगे ही दोरे ते सी सहायता मंग पेजी अते नाल ही एहमद शा नु भी खबर काप दिती के सिंग इदर कठे होई होई हन जे उहो छेती पुझ जाये ता उनानु केरा पाके मारना सौखा होवेगा एहमद शा लई इस नालु चंगी खबर होर की हो सकदी सी उसने तिन फरवरी नु सवेरे ही लहोरों कूच किता अते वाहो दाही बिना किदरे मुकाम करंदे सतलु जटाप आया रस्ते विच्चों चार फरवरी नु दुरानी ने कोड स्वार जैन खान वल्प जाए कि मैं पंजदी सवेरे सिंगा पर एक पास्यों हला करांगा अते जैन खान नु हुकम दता कि ओहो अपनी सारी फौज लेके पुझे अते उसे दिन पंज़ फरवरी नु सिंगा उत्ते अग्यों हला करे एहे हुकम पुझदे सार, जैन खान, पीखन खान, मुर्तजा खान बढ़ाईच, कासिम खान मडल, दिवान लच्मी नरायन अते दूसरे असर अगले दिन सिंगा दी कतलाम लेई त्यारी करन लग पाई पंज़ फरवरी दा खुनी दिहाडा कलू कारा पंज़ फरवरी संस्तारां सो बाहट इश्वी दी सवेरे ही जैन खान फौज लेके चड़ पया अते कासिम खान बढ़ाईच नू सिंगा पर हला करन दा हुकम दिता इस तरह सिंगा पर अचन चे थला हो गया उनानू वैरी दे कठदा पता नहीं सी लगा इस कार के ओहो अपोल ही फास गए इस वेले उनानाल ती कुहजार दी वहीर सी जिस विच बौती गिंती जनानियां बच्चियां अते वड़ी उमर दे बुड़े बुड़ियां दी सी जीनानू ओहो किसे चंगे टिकाने पहुचान दी व्योंत बना रही सां इना दे नाल ही नकारे कमीन अते करांदा समान भी सी इसलई एह तेजी नाले दरुदर खिलर भी नहीं सन साकदे कासिम खान ने इस वहीर उत्ते कुप पिंड़ दे लागे जो मलेर कोटलें छे कु मील उत्तर वालनू है हला बोलिया खबर सुन्दे सार सरदाद जसा सिंग, शियाम सिंग, चरत सिंग अते कुछ होर सरदार भी आ गए अते लडाई शुरू हो पई सूरज दे चड़ाओ दे नाल, जैन खान नू सुनिहा पुझा की शा ने अपने उजबक दस्तियानू हुकम दे दिता है कि जित्थे किद्रे उनानू पंजाबी कपड़ें वाला कोई नजर पवे उसनू मार दे इसलिए जैन खान अपने आदमियानू कैदे वे कि ओहो हरे द्रक्तां दे पत्ते जा हरा का अपने सिरा पर टांग लें तांकि उनानू पशाने आ जा सके सिख सरदारा दे आउन पर कासिम खान उना दे टाकरे थे खडो ना सकया अते मलेर कोटले वालनू पज निकलिया इस विले सरदारा ने सला किती कि वहीर नू मालवे दे सरदारा दे वकील नानाल तोर दिता जाए कैथल दे वकील संगू सिंग, बाबा आला सिंग दे वकील सेखू सिंग, हमबल वाले अते पाई बुड़ा सिंग दे वकील नू किहा गया कि ओहो वहीर नू किदरे बचाओ वाले टिकानेयानू लै जान। अजे हो तिन कुमील ही गए होने सान की शावली खान अते पीखन खान उना पर आ पए पर इना दी फौज सिंगा नू खिंडा ना सकी खासा जिने वहीर दे आडे द्वाले गोल किला बना लिया होया सी अते उना नू पिखे तक के फिर वहीर नार आर आल दे सान एहमद शाव ने जद देख्या कि उस दा वजीर शा वली खान सिंगा दा कुंडल नहीं तोड सकया ता उसने सरदार जहान खान नू होर फौज दे के पेजिया पर ओ भी कुछ ना कर सकया इस पर खाल से दिया लाइना तोड़न लई हो रफगानी फौज पे जी गई पर सिंगा ने वैरी नू वहीर तक ना पहुंचन दिता सरदार जैसा सिंग आलू वाली आते सरदार चड़त सिंग जित्थे किदरे विलोड हुंदी कोड़या नू अड़ी लाके पुज जान दे अते वहीर नू तुरी जान ले हदायता दे जान दे अते सरदारा दे शार्या अनुसार फौज वहीर दी राखी करी जान दी एहमद शा ने जाद देख्या कि इस तरह तूरे जारहे सिंगा उत्ते कोई करारी साट नहीं मारी जा सकदी ता उसने बड़ा गुसा हो के जैन खान अते लच्मी नरायन नू सनेहा पेजिया कि तुसी सिंगा दी वहीर नू अग्गे हो के डख दे क्यो नहीं जे तुसी इना नू अग्यों थोड़ा जिहा रोक लओ अते इना दा अग्गे अग्गे तुरी जाना बांद कारके इना नू थाम देओ ता कडी पाल विच ही असी इना नू मार मुकामागे पर इना नू सामने रोक सकना संभव नहीं है जैन खान ने जवाब दता इस तरहां लाड़े मार दे तुरी जान दे सिंग अनेका पिंडा विच दी लंगे पर किसे ने उना नू टिकनली पना ना दती दुरानिया तो डार दे पिंडा वाले अपने दरवाजे बांद कार दन दे जिते भी वैरी नू मौका मिलदा हो वहीर दा चोखा नुकसान कार दन दे वहीर विच बहुते बुड़े ठेरे बच्चे अते जिनानिया सन उना विच्चो अनेका ठक तुटके रह जान दे अते मारे जान दे लोड़े वेले वहीर कुतबा अते बामनी पिंडा पास पुझी अते आसरे लेई बहुत सारे लोग इदर नू पजे परहे पिंड मलेर कोट ली अफगाना दे सान जो इस वेले वैरी दे साथी अते सिंगा दे दुश्मन बने होई सान इना पिंडा दे रंगर टोल बजा के कठे हो गए अते सिंगा दे पिछे पै गए अते इथे वहीर दा बड़ा नुकसान होया हून सरदार चड़क सिंग इना दी सहायता ली आया अते रंगरा नू मार मार के पिछे तक या पर इस वेले वहीर दा कुंडल कई थामा तो तुट चुका होया सी जिस कार के इना दा बहुत नुकसान हो रहा सी वहीर विच कोई हत्यार बांद लड़ाके ता है ही नहीं सान कुंडल भी वहीर दे आले दोले कई मिला विच फैल्या होया सी अते हार थां राखी करनी बड़ी मुश्किल सी पर तां भी सिंग डटे रहे अते लड़े पढ़दे टैंदे उठदे मरदे मारदे तुरी गए कुतबा ते बामनी दे लगए के पानी दी टाव सी जिसनों देखे दोनों पासे अफगान अते सिंग अपनी प्यास बजोनली उद्धर नों हो पए सवेरे दे पुखन पाने लड़े मरदे प्यासे आ रहे सान पानी पीन लग पए लड़ाई इस तरह आप पे ही बांध हो गई अते मुड जारी ना हो सकी दुरानी भी ठाक के चूर होई पैसन पिछले छतियां कंटेयां विच उना ने कोई डेड़ सो मील दी मंजल मारी सी अते दस कंटेयां तो लड़ दे आ रहे सान दूसरे पासे ओहो सिंगा दी को गवसों वाल जा रहे सान इसलिए एहमद शाह होल जादा अग्गे जाना ठीक ना समझ की रुक गया तहमास नाम में अनुसार ओहो बर्नाले दे लागे जा पुझे सान जो बाबा आला सिंग पटेयाले वाले दा इलाका सी सिंग भी ठाक के निडाल हो रहे सान अते कोडे बिलकुल तोटे पैसान पर सरदार जसा सिंग अते चड़त सिंग अपने हट पर काइम सान प्राचीन पंथ परकाश दे लेखक पंगू रतन सिंग शहीदा दा पिता आते चाचा इस वेले इस युद्ध विच्वहीर दे नाल सन उना दी जबानी रतन सिंग लिखदा है की इक था सरदार जसा सिंग दा कोडा ठाक के अड़ खडोता सरदार बठेरी अड़ी लावे पर हो अग्गे ना तुरे इस पर उना दे पालक गुर्मक सिंग ने कोडे नू मारन ली चाबक चुक्या इह देखके सरदार जसा सिंग ने उसनू कूर के रोक दिता अते कहा की देख़ी कोडे नू चाबक ना मारी एहे देख के किदरे कोई ए ना समझ लवे कि सरदार कोडा कोटवा के पाजनठा है इस युद्विच सरदार जसा सिंग नू बाई जखम लगे सान पर फेर भी उहो लोड पैन पर सोहे मथ्थी वैरी दे टाकरे आडाटता सी रतन सिंग दे कहन अनुसार जखम बहुत जसा सिंग खाए तीर गोडी और तेग काए आए आप परेयो उनके चेले सोहे मथ्थे रख कोडे मेले जसा सिंग खाए बाई काए तो भी सिंग जी लड़ते जाए इसे तरह होर सरदारा नू भी अनिक का जखम आए शायद ही कोई सरदार अजेहा हो जिसनू कटो काट पांजी सात जखम ना लगगे होन सरदार सबे जखमी पए साबत रयो न कोई लई शहीदी थी कनन गिनती सबन न होई चड़त सिंग जखम तो गिने न जाए तीर तलवार जो नेज़े खाए वहीर दा जो नुकसान इस दिन होया उसता सही अंदाजा ला सकना बड़ा मुश्किल है पर सरदार करम सिंग दे ख्याल विच कोई पंदरावी हजार सिंग सिंगनी आते बच्चे इत्थे शहीद हो गए सान तहमास नाम में अनुसार एहे गिंती पंजी हजार होवेगी इतना जादा जानी नुकसान खाल से दा एक दिन विच अग्गे कदी नीसी होया इसे करके सिंग इस कहर दे पाने नू वड़ा कलू कारा कैके याद कार दे सान एहे एक जेही साट सी जिसनू किसे भी कौमली सै सकना बड़ी मुश्कल गाल सी पर खाल सा जीता पड़े ही तलवारा दे पड़्चा में हेट सान अते पिछले पंजाब वर्यां विच ओहो नेका कतलामा विच दी लंग चुके सान इसलई ओहो थड़के नहीं ओहो उक्के ही डोले नहीं इसनू पाने दिक खेड एक होर अजमाईश समझ के सोखे ही हसके सै गई इसता जोंदा जागदा अमली सबूत इक नर्मो नरलेप नहांग सिंग दी स्पिरट तों लंदा है जो उसे दिन शाम नू उच्ची उच्ची कह रहा सी खालसा जी तत खालसो सो रहेओ गएओ सो खोट गवाई अथात खालसा जियों का त्यों अडोल मुजूद है मो माया दी नासवान मूरत जो सी हो अलोप हो गई है एहमद शा दा लहौर नू मोड़ा एहमद शा देख रहा सी के सिंग अचंचेत हल्ले विच कुछ थाए फसे होए मार खा गए सन हुन जित्थे भी इना नू कोई टिकाना मिले आते दाव लगगा चुंजलाए होए शेरा वांगो पिछा नू मुड़के तकड़ा चपट्टा मारंगी इसलिए उसने होर जादा उना दे पिछे लगणा चंगा ना समझया ते अगले दिन सरहांदवाल नू मुड़ पिया पिछले साल पानी पत दी लड़ाई तो बाद अफगानिस्तान नू मुड़ दे होए अहमद शा ने बाबा आला सिंग नू उस दे कबजे हेट लाके दा हाकम परवान कार लिया से हुन इस ख्याल नाल की इसका लू कारे तो बाद उस पर कोई मुसीबत खड़ी ना हो जाए आला सिंग ने नजीब दूला रोहेले राही शा नू मिलके सवा छे लाक रुपया पेश किता एहे रकम लेके ओहो खुश हो गया ते कुछ दिना पिछों आला सिंग नू छुटी दे दती इस वेले अहमद शा ने ए भी जतन किता की जे दल खाल सा सुला लई मान जाए ता चंगी गल है उसने बाबा आला सिंग नू किहा कि तू मेरा ते खाल से दा मेल करा दी एहे मेरे वरुद फसाद ना करन अटे जित्गे जित्गे नदा इलाका है ऊहो मेरे पासों लिखवा लैँ बाबा आला सिंग नए अपने वकील ननू सिंग घरिवाल नू शादा सुनिहा दे के खाल से जी पास पेजिया अगउ खासा दाल दे सरदाराने जिना दे मुखी सरदार जसा सिंग अलु अलियसन उत्तर दितता कि मंगेया कद किसे ने किसे नू राज दितता है तुर्काँ दुरानिया अटे सिंगादा के में मेल हो सकदा है एहे अफगानिस्तान तो आके पंजाब विच अपना दुरानी राज काइम करना चौँदे हन अटे असी अपने देश विच किसे गेर दे राज दे काइम होन दे विरूदी हन एहे तां बुरूद अत अगदी खेल है राजता सानू सत्गुरू ने लिख दिता होया है जो खालसे ने सीज पेट करके लेया सी असा किसे होर कोडों की लखवोना होया जैन खानू सरहंददा फोजदार काइम रेन दिता गया शा पंदरा फरवरी सान सारा सो बाट नू लहौर नू तुर गया जित्थे उहोते नमार्च नू पुझा इह सोच के कि किदरे मराठे खालसा जीदी सहाइता लई ना आ पुझन शा ने उना नाल सुला ले लिखा पड़ी शुरू कार लई जो कई महिने चाल दी रही इस दे नाल ही उसने कश्मीर विच मोहम पेजन दी त्यारी अराम बदती श्री दर्बार साहिब दी बेदबी अप्रेल सन सारा सो बाट शा दे लहौर पुझन तो सवा महिना बाद दस अप्रेल सारा सो बाट नू वसाखी सी मेले तो एक दिन पहला एहमद शा एक पारी फोज लेके अमरी सर आ पहुंचा अते शिरी हर मंदर साहिब अते नाल दे बुंगे बरूद नाल उडा देंदा हुकम दे दिता अते इस मल बे अते होर गंद मंद नाल स्रोवर पूरना शुरू का दिता इस तो इलावा मरे होए बंदियां दियां हडियां भी पुआ दितियां अते गउआ वड के इत्थे सुटवाईयां जिस वेले एहमद शा खडो के दरबार नू ड़ा रहा सी ता एक इटदा रोडा उड के उस दे नाक उत्ते आवज्जा जिस नाल ओह जखमी हो गया एहे जखम वद्दा वद्दा इक नासूर फोड़े दा रूपत आर गया ते समा पैन नाल शा दा सारा नक गाल गया अते अंत एहे ही दस वरे पिच्छों सान 1772 तेई अक्तूबर नू उस दी दुखां परी मौत दा कारण बनिया जैन खान अते लच्छमी नरायन नू मार पंजा हजार नजराना मै स्तारा सन स्तारा सो बाहर एहमद शान नो ख्याल सी के सिंगा नू मैं जही मार मारी है की उहो मुढ उठन जोगे नहीं रहे अते दरबार साहिब नू टाके अते स्रोवर नू पूर के उना दा अड़ा ही उडा चड़्या है पर सिंग मराठ्या नालो वखरी मिट्टी दे बने होई सन शानू की पता सी के इना दे का लू कारे नू तिन महिने भी नहीं पैन देने अते मुढ खंडा खड़ कौन ली तियार हो जाना है दरबार साहिब दी ब्यद्बी दी खबर सिंगा नू जद मालवे विच लगी जित्थे की हो कलू कारे विच लगे जखमा दा दारू दर्मल करवा रहे सन ता उना नू चाड़ रो गया सिंग आपनिया जाना दी कदी प्रवा नहीं सी कार दे पर गुर्ता अम्मा दी ब्यद्बी नहीं सी सहार दे सारा खाल सा अजे नौ बर नौ नहीं सी होया इसलिए फैंस लाए ही किता गया कि पहला लागे दे लाके सरहंद पर छाप्या मारे जाए जित्थे दे फौजदार जैन खान ने कलू कारे विच सिंगा दा बहुत नुकसान किता सी इस गाल दी परवाना कार दे हुए कि कलू कारा वरते नौ जे तिन महीने ही हुए सान आते बहुत सारे सिंग अजे राजी नहीं सान हुए आते एहमद शा अजे लहौर ही बेठा सी सरदार जैसा सिंग ने मई विच सरहंद उते अचन चेथ जाता वा बोलिया आते जैन खान नौ एक तकड़ी हार दती जैन खान ने जद बचाओ दा होर कोई रा ना डच्ठा ता उसने पंजा हजार उपया खाल सा जी नौ नजराना दे के सुला कार ले पर खाल सा जी अजे 10-12 को ही सरहंदो पिछे हटे सन की जैन खान दा मन बेमान हो गया अते उसने पिछ्छों चान खला काद देता ते सिंगा दा पिछ्छे आ रहा समान लुट लेया पता लग दे सार सिंग उनी पेरी पिछ्छे नू पो पई अते जैन खान दीवान लच्मी नराएन दा समान लुट लेया अते उना नू पिछ्छे हर नोल गड नू तक दिता जो सरहंदों पंद्रा कू को सी इत्थे एक टिक में लडाई होई जिस विछ जैन खान नू हार हो गई मालूम होंदा है कि जैन खान ने लच्मी नराएन दे कहे कहाई सिंगा दा पिछ्छा लुट लुट या सी जिस दे बदले की सिंगा ने उसनों दूसरी वार मार मारी पहली वार लच्मी नराएन के दरे बाहर होना है इसे कारके उस दा कोई जिकर नहीं हो दा शा ने कला नौर चुमासा कट्या जून दी गर्मी विच शा ली लहोर ठैरना मश्किल सी इसले उसने रावी दे कंडे कला नौर दा डेरा लाया अते चुमासा उत्थे ही कट्या इस साल वर्खा भी कुछ जादा होई जिस करके ना ता उपरे दुरानी ही सिंगा दे विरुद कुछ का सके अते ना ही दुरानी ही दे पक्खी चौधरी अते जिमीदार बाहर निकल सके अते जिथे किदरे निकले उत्थों सिंगाने पजाद अते अजीहा समा सिंगा ली बड़ा नुकूल सी सरदार जिसा सिंग आलू वाली है ते तारा सिंग गैबे ने सारा दुआबा गा मारे आते थाउं थाईं अपने कबजे पके कार ले लहौर लेंदे उत्तर नू सरदार चड़ सिंग सुकर चकी आते पंगी सरदारा ने गुजरा वाला आते गुजरात मुड साम ले एहे ही नहीं बलकी दल खाल साद एक तकड़ा हिस्सा अगस्त दे आखरी दिनी देश नो उगरांदा हुया करनाल जा पुजरा अते महिना पार 25 अगस्त तों 24 स्तंबर 1712 तक पाणी पत तक टिकिया रहा जिस कारके शा पास मुगल बादशा दे लची भी ना पुज सके दवाली दे दिन अमरी सर दुरानिया ना लड़ाई 17 अक्तूबर 1712 24 अक्तूबर नो डल खाल सा दे सरदारा ने उत्तरवाल नो मोडा पाया तांक की 17 अक्तूबर नो आ रही दवाली दे मौके ते सिरी अमरी सर पौंच सकन सिंगा दे ओन तक एहमद शा लहोर आ गया सी ओहो हैरान हो गया उसनो कदी सुफना वी नहीं सी आ सकदा की सिंग कलूक आरे तो बाद इतनी छेती संबल जानगे अते लहोरों वी हां कोहां दी वित्ते उसनो आवंगारंगे ओहो पास इस वेले ना ता अपनी ही फौज बहुती सी क्योंकि उस दा काफी हिस्सा नूरुदीन बामे जई नाल सुख जीवन दे विरुद कश्मीर नू गया होया सी अते ना ही सरहंद मुलतान जा किसे होर पासियों कोई सहायता ही आ साकदी सी इसले उसने खासा जी ना सुलादी गल बत करन ली अपने एक एलची नू पेजिया पर खासा जी दुरानी दे हथों होई दरबार साहिब दी ब्यदबी दे कारण गुसे नाल परे पीते बैठे सान ओहु मरन मारन ली तियार सान ओहु अजेहे वैरी नल सुलादी कोई गल करनू तियार नहीं सान करोद विच आय हुए कुछ सिंगा ने एलची अते उस दे साथियां दा माल असबाब लुट ले आते उनानू पजाद उता एहमर शाले हुण चुप का रेना भी ओखा सी इसले ओहु फोज लेके अमरिसर ते चाड़ आया ते दिवाडी तों पहली सोलाग तो बरदी शाम नो इथे आ पुझा स्थारा दी स्वेड़े ही सिंगा ने अर्दासा सोद के दुराणी आ उते हला काड़ देता। दुरानी ता आये ही लडन्सान। सारा दिन खूब गयगर्च लडाई होई। सिंगा नो दुरानिया विरुद दोरा गुसा सी, एक कलू कारे दा, दूसरा दर्बार साहिद दी बेद भी दा, उनाने मित के रण मंडिया सी, अते जानना हथेली ते रख के शहिदियां ली ते आसा, अजेहे सिर लाथ सोरियां दा टाकरा कार सकना दुरानिया ली बड़ा पड़िया दिन गए सूरज नो पूरा ग्रहन लाग गया, जिस नाल अजेहा हनेरा हो गया, की दिने ही तारे दिसन लाग पई, रात मस्या दी सी, लडाई विच सिंगा दियां पगौतियां ने ओ मार कीती, की एहमद शारा आदे नेरे दा फाइदा उठा के लहौर नो बड़ा सक्त गुसा सी, पर उना ने अपने गुसे ते जजबे नो काबू विच रख्या, अते पामे अफगाना वलो होए कलू कारे, अते दित्ते गए दुखादा, उना दे मना उपर जरूर बड़ा डुंगा असर होना है, पर किया जान्दा है, की इना सिंगा ने इक भी अफगान कैदी नो बेदर्दी नाल कतल नहीं किता, दुरानी दी अफगानिस्तान नो वापसी, अहमद शाह चूंकी शाह आलम दूसरे दा मुआमला विन जिठना चौन्दा सी, इसले पौने दो को महिने हो ठैरे अरेया, अते चारी लख रुपेया सालाना लेना करके शाह आलम नो दिली दे तक्तदा वाली प्रवान कार लिया, अते हेठ लिखे अनुसार हाकम नियत करके 12 दसंबर 1762 लहोरों तुर गिया, लहोर काबली मल, सरहंद जैन खान, पहाड ब्यासा अते सतलुज दे विचकार, राजा कुमंड चंद कटोच कांगडिया, जलंदर दुआ साधत खान, कला नौर, खुआजा उबैद खान, बारी दुआब, मुराद खान, रचना अते लेंदा सिंध सागर, जहान खान, कश्मीर, नूरूदीन, बामेजेग, अधियाए उन्नीवा, सन 1783 दे हाल, एहमद शादे फगानिस्तानों मुडंदी देर सी के सिंगा ने मुड आपनिया पुरानिया मला माल ले लिया, असल विच एहमद शादे पंजाब विच हुंदे होए ही, उहो बहुत सारे अपनी टिकानी पुझ गई सान, केवल वेला टपाउन ले ही, अग्गे पिछे हो ज आते जिस किसे ने दुरानी दे इत्थे होन वेले सिंगा नाल वैर कमाया सी, उस नाल लेखा गिन मिथले इस वेले सरदार जिसा सिंग ने खाल सा दाल दे सरदार अना राल के सला किती के इस वेले खाल सा ले एह दोनों गल्ला अत जरूरी हन, की मारिया हुईया मला मुड प करोड सिंगिये, निशानना वाले, अते शहीद, इलाके विच फिर निकलन, अते माज़े, अते रियाड की वाले, रामगडिये, कनईये, शुकर चक्किये, पंगी, अते नकई, सिरी अम्री सर टेकन. कसूरो ब्रामन दी इस्तरी छुडाई, कसूर दी लुट. दस अप्रेल सान स्तारां सो त्रेंट नू बसाखी सी, खाल सा हर पासे तो दर्शना ली पुझा, इस वेले हर पासे खाल से दी दो ही फिर रही सी, की राज सी, अते की समाज़क, अते तार्मक मामलें विच, खाल सा डिगया, टठया, अते दीन दुखियां दी, पुष्ट पन सी, हर किसे ली ओट सी, इस दिन जिस वेले काल तक दे सामने खाल सा जिदा दिवान सज्या होया सी, अते सरदार हरी सिंग पंगी बैठे सान, की कसूर देक ब्रामन ने आ के पुकार कीती, के उसमान खान कसूरिया उस दी इस्तरी खो के ले गया है, दुखी ब्रामन दी दु दूसरे खाल से पास नफरी भी पूरी नहीं, पर सरदार हरी सिंग ने उत्तर दिता कि इस ब्रामन ने गुरू दे दरबार विच पुकार कीती है, सानु सहायता करनी ही बन दी है, सरदार चड़स सिंग ने इस वेले शमशेर हाथ फार लई, अते बेंटी कीती, के शिरी दर बार साहिव वीच शिरी गुरू गरन साहिब दिह जूरी विच अरदास करके वाक लो, अते जो हुकम मिले उस अनुसार करो, इही गल सादने प्रवान कार लई, अते शिरी दरबार साहिव वीच जाके वाक लिया गया, जो इस परकार सी, पंजे बदे महाबली कर सच्चा टोवा अपने चर्ण जपाईन विच दे खलोवा रोग सोग सब मिट गई नितनवा नरोवा दिन रैन नाम ते आई दा फिर पाई नमोवा जिस्ते उपजिया नान का सोई फिर हुआ इस मुखवाक ने खासे दे सब संसे मिटा दते थोड़े बौतेया दी गिंती दा ख्याल चाड के खासे ने कसूर पर चड़ाई कर दती रस्ते विच ना निशान खोले ना नगारे बजाए ना किसे नू छेड़े आ अते चुप करीते अचन चेथ सिखर दो पैरे शैर विच जावडे अते गर्मी भी कहर दी पैर ही सी कसूरिये पठान अपनिया अपनिया गडियां विच पोरियां विच बड़े होए सान सिंगा दे आ पैन दा किसे नू सुफना भी नहीं सी त्यारी ता की होनी सी मा मुली जिहा टाकरा होया जो सिंगा सोखे ही हूँज छड़े अते ब्रामन दी स्तरी छुडा के उस दे हवाले किती हुन शैर विच लुट पैगई एह दे के आले दुआले दे पिंडा दे जट अते कम्मी चूडे चमियार भी तुटके पैगई इस तरह लुट नाल एह तना आड शैर बरबाद हो गया ते दूसरे पासे कई गरीबा निर्दना दे दिलिदर तुट गई इस लुट विच जसा सिंग राम गडिये दे पाई माली सिंग दे हत दिवान दिला राम दे पुत्तर हिर्दे राम दे करों बहुत दर्ब रतन जवाहर अते सोना लगा जो पुराणे चले आ रहे आपस विच दे विहार अनुसार कनेगे सरदार जै सिंग नाल बराबर वंडन दी था माली सिंग ने आप पे ही सारा राख ले जिसकार के बाद विच एहे आपस विच एक दुखदाई चगडे दा कारण बान गया जलंदर दुआब कसूरतों सरदार जसा सिंग पहलों पहल जलंदर दुआब विच पुजे जित्थे की इलाके उना दी आपनी डले वालियां अते सिंगा पुरियां दी राखी विच सान एहमर्शा जान्दीवारी इत्थे सादत खान नूँ फॉल्डर बना गया सी इसनू होंसला ही ना पया की सिंगा दा टाक्रा करली निकले उसने चुप सादनी ही ठीक समझी अते जलंदर बैठा रहा इसे करके सरदार जसा सिंग ने सोखे ही इत्थे मुड अपना दब दबा जमालिया काठगड अते गडशंकर वसाखी दे मौकिते अप्रैल संस्तारां सो त्रेहिंट सरदार जसा सिंग अनंदपुर विच सान गुर्दवारियां दे दर्शनाली आईया संगता ने दसिया की काठगड दा गोले खान अते गडशंकर दे रंगड संगता अनूरा दोहा थामा उते कबजे कर लए अते रा साफ कर दिता मालवे विच इत्थों खालसा दाल मालवे विच आगया अते बाबा आला सिंग अते पाई किया नू नाल लेके किया कि हुन खालसा दाल आया होया है जिस किसे नू सोधना है खालसे दे नाल होके सोध लवो मलेर कोटली ये नाल सिंगा दा वैर पैगया होया सी कलू कारे विच इनाने जैन खान फौजदार सरहंद अते अहमद शाद दुरानी दे नाल होके सिंगा दा चौखा नुकसान किता सी हुन दाल खालसा ने मलेरियां दा सारा इलाका गास उट्टे आते नवाब पिखन खान एक लडाई विच मारे गया सेर सिंग सरहंद वाल हो पै अते इस दे आले दौडे दा लाका इगरा लिहा मलूम हुंदा है कि बरसाद दे मौसम तो बाद खालसा दा सरदार जसा सिंग ना दौब दे वालनो मोड गया अते दिवाली दे मौके ते अमरिसर जा दर्शन कीते जहान खान नू सियाल कोट विचहार पांज नवंबर संथ सारां सो तरेंट नू खालसा जी ने दिवाली दे मौके गुर्मता कीता कि छेती तो छेती हुन जाद भी विद बने शहर सरहंद नू सोद कड़ना चाहिदा है इत्थे सलाहां ही हो रही है सान की खबर पुजी के एहमर्शा दुरानी दा पेजिया होया बक्षी जहान खान अटकों पार लंगे आया है चनाट अपके एह सिद्धा ही इस ख्याल नाल से आल कोट वालनू हो पेया कि जम्मू वाले राजा रंजीत देव दी सहायता प्राप्त का सके इस वेले सरदार चड़ सिंग ती कू मील दखन लेंदे नू गुजरा वाले सी उसने सरदार जसा सिंग आलू वालिया ते सरदार चंडा सिंग गुजर सिंग पंगियानू सद पेजया ते सिंगानी रलके जहान खान नू जालल कारे लडाई विच जहान खान दा कोड़ा मारया गया थे ओहो पोए ते आडिगा इह देखके खाल से उने जिकारे गजाद हते की मार लेया जहान ना मार लेया सच्छरी अकाल वाहिगरुजी की फते इस दे नाल ही तलवारा सूत के अफगाना उते टुट पए अते उना विच पगदर पाद थी जहान खान आप भी मेदान छड़ के रोहतास गड़ वालनों पजनिक लिया अते उस दे एक खास हाथी सारा जंगी सामान कई जनाने रिष्टेदार अते सबंदी सिंगा दे हथ आगे इस वेले जहान खान दी बेगम ने सरदार चरह सिंग पास अरजी कीती के इस वेले साड़ा परदा अते इज्जत तुहाड़े अक्तियार विच है इस वेले किसे ने सरदार जसा सिंग नो दस्या की जहान खान दा तोशा खाना अते बहुत सारा जेवर इना जनानिया पास हाँ सरदार ने अग्गो उत्तर दगता की खाल सा जनानिया पास दे माल नो बिलकुल हाथ नहीं लाएगा सरदार जसा सिंग ने बेगम साहिबा नो किहा कि तुसी उक्का ही कोई फिकर ना करो साड़ा तुहाड़े नाल कोई वैर नहीं लड़न आया नाल साड़ी लड़ाई सी तुहाड़ी अते तुहाड़े माल दी हर तरह पूरी पूरी रख्या किती जाएगी मुफ्ती अलियोदीन लिखदा है कि पिछले जमाने दे सिंग पराईया जनानिया तो बड़ा सक्त परहेज कार दे साड़े इसलई उनाने जहान खान दे टबरानू जम्मू पे एज दिता ते आप अद नवंबर दे लागे अपने करानू मुड़ाई अधियाई वीवा खालसे ने सरहांद फते कार लई जन्वरी 1704 लच्मी नरायन नू पांच उत्तरवलनों कुझ समेले निश्चित होके सरदार जसा सिंग दुआबे आ गए अते थे जिरूरी पिरपंद करके खालसे दे दिवाली दे गुर्मते नू सार सरहांद नू सोदन ले तियार हो पए पंगी सुकर चक्किये कनईये अते रामगडिये सरदारा नू भी सदलेया अते जन्वरी 1704 दे शुरू विच्छी रोपनों सतलू जपार करके चुप करीते चमकौर साहिब आई कट कीता इहे उहो अस्थान है की जित्थे 7 दसंबर 1705 इश्वी नू शिरी गुरू गोबिंद सिंग जीदा सरहांद दे फौजदार वजीर खान नाल जुद्ध होया सी अते सहजादा जीच सिंग अते जुजार सिंग शहीद होय सा इते सदाद जिसा सिंग नू पता लगा की जैल खान फौजदार सरहांद वाले दा दिवान लच्मी नराइन इलाके दी उगराही कारदा फिर्दा है इहे सुन दियां ही खाल से ने उद्दर नू ताई कारदा थी ओहो दूरों ही खाल से नू देखके सब कुछ छड़ के दोड़ गया अते कुराली जा वड़िया उस दा सारा डेरा खाल से देहाद था गया ते इत्थे इतनी दौलत लबी के अनिका सिंगा दे फाके टुट गए मुरिंडा मुरंडियों गया कुराली तों मुरिंडा लागे ही दखन लेंदे नू सी इत्थे दे रंगडा ने छोटे साहिब जा दिया जोरावर सिंग अते फते सिंग नू पिंड सहेडी तों फाड़के सरहंद वजीर खान पास मोहचाया सी जिसने उना नू 12 दिसंबर 1775 जुनू कतल करवा दता सी इस कारके सिंगा नू इथे दे रंगडा दे विरुद गुसा सी कड़वे अते सलोदी वाले सिंगा दाल सिंग अते रान सिंग ने जोर दित्ता की लगदे हत मुरिंडा भी सोध कड़ना चाहिदा है सरदार जशा सिंग कुछ कारना कारकेस नू टालना चौन दे सान पर होन हार टाल दी नहीं कुछ सिंग जा दित्थों दी लंगदे होए एक खूते पानी पीण गए ता उत्थे गड़ी ते हथे आर लेके चड़े होए रंगडाने सिंगा नू कुछ मंदे बोल बोली अते सीड दे रसे वखा के किहा कि एह सिंगा दे केसा दे वट्टे सान हुन पुराने हो गए हान इसलई साननो कुझ नमे केस दे जाओ आओ जे लड़ना है ता अग्गे तुहाड़े गुरू दे पुत्तर मारे सान हुन तुहानू मारनली तियार बेखे हां इस दे उत्तर विच जद सिंगा भी कुझ कोड़े बचन कहेता रंगड़ा ने उना पर छलक चला दती शाम सिंग अते करोडा सिंग ने एह देखे जसा सिंग नू जाके हा अते मुरिंडे ते हला करवा दता जिस विच एते बहुत कटा वड होई अते मुरिंडा तबाह हो गया मुरिंडे दे तावे विच सरदार चरस सिंग ने बड़ी बहादरी विखाई अते अजेहा परबंद किता कि मुरिंडे आनू बाहरों कोई सहायता ना पुझ सके इसे तरा तारा सिंग गैब यते होड सरदार ने भी मुरिंडे आनू सोदन विच वाद तो वाद जतन किते पर सापतो जादा तबाही एते कडवे वाडे सरदार ने मचाई जीना नाल एना दा सापतो वादवा पेंदा आते नित इट खड़का हुंदा रहिंदा सी अइथे लुटवाल किसे ने बहुता त्यान नहीं दित्ता पर साहिब जादे नाल किते जुलम दा त्यान कार के रंगड़ा विरुद गुसा कड़न विच कोई कसर ना छड़ी अते मुरेंड़े आनू अपने किते जुलम दा फाल पगत ना पिया एह संसार विच जेहा बीजे सो लूने कर्मा संदड़ा खेत मंदा चंगा आपना आपे ही कित्ता पावना सरहंद पर हले दी ते आरी हुन सरहंद दी वारी आ गई मुरेंड़े तों सरहंद जरा को दखन लेंदेनू 14-15 को दी विथते है सरहंद दा नाओ सोनदे आही सिंग के चिच्चियां पर वाड़ते संग एहे ओहो सराप्या होया था है जित्ते की फॉजदार वजीर खाने दसंबर 17-15 नू शिरिगरु गोबिंद सिंग दे दो छोटे साहिप जादे जोरावर सिंग अते फते सिंग कंद विच चुनाई सं अते 12 दिसंबर नू को को के कतल करवा दते संग इसलेई इस दा ख्याल आउंदे ही खाल सा दे लू कंडे हो जान दे संग अते इसनू एक वारी तबाह अते बरबाद कार देन दा मान मनाई वैठे संग बंदा सिंग दे वेले इसनू कहीं कारना करके चार देता गया सी अते पिछे खाल से दा कदी पूरी तरह दाव नहीं सी परिया होन इस वारी सरबत खाल सा श्री अमरी सरकाल तक दी हजूरी विच अरदासा सोध के आया ही इसनू सोधन लई सी अते रोदे कार विच सी इसले उना नू रोक किस सकना सी अते उना दी चाल किस चलनी सी इस वेले दा फौजदार जैन खान अपने आप भी बड़ा बदनाम हो रहा सी तहमास नामे दा लेखक तहमास खान इस वेले सरहंद विच मौझूद सी अते जैन खान दियां वदीकियां ते जुल्मानू अखी वेख रहा सी ओह लिखदा है कि जैन खान ने पुराने कानून काईदे सब पानतोर छड़े सान फौज दी तन्खा देनी बंद कार देती होई सी बेदर दी नाल अन्ने वाई लाके दे पिंडा नो लट रहा सी अते सिपाहियां दी तन्खा दी बंदी रकम दे बदले चो थाई दे उनानू दाने दन्दा सी उसने पहाडी राजया नाल यराना गंडया होया सी अते केवल तन एकठा करन दे मगर पेया होया सी इना जुल्मा दे मूरकता दे कमा तों जो सदा दुख दे बरबादी दा कारन होंदे हन मैं समझदा सां किसे पले पविख दी आस रखना मूरकता सी मैं अपने साथिया नो केहा कि जैन खान दी फोज छेती ही तबाह हो जाएगी अते सरहंद उजड़ पुजड़ जाएगी तहमास खान दी इहे गाल अक्रों खर ठीक साबत होई मलूम हुंदा है कि तहमास खान नो खालसे दी चड़ाई दी खबर लग गई सी जैन खान नो के से पासें बारों कोई सहायता भी नहीं सी पुज साक दी अहमद शा बाच्छा दूर अफगानिसान विच सी बक्षी जहान खान नो खालसा जिने हुने से आलकोट विच नवी नवी साट मारी सी अते ओहर उतास गुड़ जा जम्मू विच पया सेक दे रहा सी सादत खान डाबदा मारा जलंदरो बाहर नहीं सी निकल रहा कबुली मल पास लहौर कोई बौती फाज नहीं सी अते जो सी भी उहो उसनों लहौर दी राखी रही लोड़ेंदी सी मुर्टजा खान बढ़ाइच कासिम खान अते तहमास खान दुखी होके उस दा साथ छड़ गय सा दूसरे पासे बुद्ड़ ê टर्ना डाल दे अगयगय सरदार सब आजूरे सन सुल्तान अलकॉम सरदार जसा सिंग अलु वालियाँ दोहा दला दा मुखी अते पांधदा सांजा सरदार सुल्तान अलकौम सर्दार जसा सिंग अलु वालियां दोहन दला दा मुखी अते पांत दा सांजा जतेदार इस मुहम दा मुरैल सी सरदार चड़ सिंग सुकर चकिया चंडा सिंग अते गंडा सिंग पंगी अते राहो वाडा तारा सिंग गैबा अते दूसरे मिस्सलदार सरदार ता आय होई ही सान पबाबा आला सिंग पटे आले वाला भी अपनी फौज नाल आप उज्जा जिस दे कमान अफसर हिम्मत सिंग अते चैन सिंग सांग जैन खान बाहर ही केर लिया गिया 13 जन्वरी 1774 शुकरवार नू दाल खाल सा सरहंद वालनू उल्लर पया इस वेले जैन खान फौज लेके चारदे वाल उगराही करन चड़या होया सी अते पिंडा नू लुट रहा सी सरदार जसा सिंग ने सोचिया कि हुंचूंकी जैन खान सरहंद वाहर आया होया है इसलिए जिमे हो सके इसनू बाहर ही केर लेना चाहिदा है अते सरहंद दे किले तक नहीं पहुंचन देना चाहिदा ताकी लडाई लंबी ना हो जाए इही गाल साथ सरदारा नू बड़ी चंगी लगी अते जैन खान दा अगगा रोकन लेई सरहंद शैर तो अगगे लंग के बुड़ा दालने सरदार जसा सिंग दी कमान हेट उद्धर जैन खान नू भी पता लाग गया ते उसने भी सारी रात खड़े ही गुजारी कुझ कु तड़के मुहनेरे ही 14 जनरी सन 1704 नू जैन खान मनहेडे वल्लों चुप चाप सवार होके थोड़े जहे बंदेया नाल अक बचाके सरहंद पहुंचन दी नियत नाल उठ तो रिया तोप जंबूरे रहकले सब कुझ उसने वही नाल काद दते अते तोसे नगारे भी उना नाल दे दते अते बजोन ले कैदत ता तदबीर एह सी की नगारें दिवाज सुनके खाल से दा सारा त्यान उद्धर हो जाएगा अते हो समान लुटन विच रुज जानगी इतने नू मैं शूट करके सरहंद जावडांगा ते अंदर बैठके टाकरे ले डट जावांगा जैन खान मारे गया पर सरदार जसा सिंग ने भी एह साब पैंतरे सोचे होई सान आते सारी पासी मोर रखे रखे होई सान तोंसिया दी वाद सुनके तरणा दल वाले मजैल वहीर वाल हो गए, जद मोर खेया ने आके सरदार जसा सिंग नू खबर दती, ता उहो चौकस हो गए, जैन खान ने कुछ फोज ता सिंगा दे दस्तिया ना लड़न ले ला दती, अते आप शैर वालनू ताइका दती, पर उ चुकलो दिया वाजा सुनके सिंग समझ गए कि इत्थे जैन खान डिग पया होया है, अते बहुत सारे सिंग आप उजे, माडी वाले तारा सिंग ने अग्गे होके जैन खान दा सिरलाद ता, जैन खान दे मारे जान दी देर सी के उस दी फोज पाज निकली, इस दिन 14 जन् दखन उ सारे इलाके विच्चों दुरानी हकूमत दा अड़ा उठा दता, जो मुड फिर काइम ना किता जा सकया, अजे पूरे दो साल नहीं सन होये कि खाल से ने कलू कारे दा बदला सरहंद फते करके दुरानीय कोडो ले लेया, असल विच दुरानीय ने कलू कारे विच जो बान सिंगा नू लाया सी, उसने इना दा जेहा रोस जगाया, जब आ बान लागे तब आ रोस जागी, कि इना ने मुड दुरानीय नू सुख दी नींद नहीं सौन देता, अते मालवे विच्चों ना दी हकूमत खतम कारके ही सा लेया, अते सरहंद दी जिप्तों एन साल पिछों लहार उते भी पकी तरह कबजा करके सदा लई पंजाब नू दुरानीय पासों अजाद कार लेया, सरहंद विच्च खोतिया नाड हालवोना, सरहंद दी जो हुन तबाई होई उस दा अंदाज्जा कई मिलना विच्च डठियां गडियां उजडियां हवेलिया आते बरबाद होई मकाना दे खिलरे पर डोरां तों ही लाया जा सकता है, जो इस गालदा पर तक सबूत हन की अत्या चारदा बदला लैन लई जद राबदी लाठी वर्दी है, तब बड़े बड़े केलें आते मुनारियां वाले कुग वास दे शहर भी मिटी आते स्वाद टेर हो जान दे हन, अते सुंदर बाग बगीचियां ते गुल्दारा विच खोतियां नाला हाल वग जान दे सन, जिस वेले शहर दी तबाई हो रही सी, ता किसे ने पांथ दे जथे दार सरदार जसा सिंग अलु वाले नु जा आख्या की खाल से विच एह आम पर सिद है की गुरू गोबिंद सिंग जीने सुर्माया सी के सरहांद दी इट इट उखड जाएगी अते इथे खोतियां दे हल वगण गे, इस गाल दी पावे कोई पकी तस्दीक ता नहीं सी का साकदा, पर सरदार जसा सिंग एक शर्दावान सिक सान, उना ने केहा की जे किदरे अगे जोड के सरदाव जसा सिंग अते दूसरे बड़े बड़े सब सरदारा ने हल फेरंदी रीट पूरी कारदती, इट इट उखडन वाली गल भी पूरी हो गई, शैर दे बड़े बड़े मकान ता, इसे वेले ही टैटेरी हो गई, अते कुछ लोकां दे इथे इथों अते नेडे वाला इस देवसी में तों बाहर जा मार दा, इहर वाज होन ता कभी, पुराने सिंगा विच देख्या जान दा है, फेर जाद रेल बनी ता महराजा पतियारा ने सन अठारा सो स्तार्ट विच सरहंद दा मलबा नार्ब वेस्टन रेलवे कंपनी पास बेच दता अते उना दे ठेके दाराने सरहंद दे टाए पे मकाना आते थेहां तों इटा दा मलबा ले आके रेल दी पतड़ी हेठां बिशाद दता, अते इस तरह पुरानी सरहंद दी इट इट उखड के दूर दूर मिलना तक खिलर गई, अते बहुत सारी सतलूजों पार जा पहुं मिल लंबाई, अते एक सो साथ मिल चुडाई विच सी, अते इस दिया हदा उत्तर नू, सतलूज तों लेके करनाल अते रहो तक तक सान, अते चारदे पासें जमना तों बहावल पुर दे लाके तक सान, हुन मिसल्दार सरदार इलाके विच फिर निकले ते थाओं थाओं थ चकिया, नकईया, कनईया, अते रामगडियां दा ते आन्चुंकी, बहुत जलंदर दुआब अते इस दे उत्तर नू सी, इसलई इना तो बिना होर सार्याने सरहांद दिवांड विच्चों, कुझ ना कुझ इलाका जुरूर आपने कबजे विच लै लेया, सिक सरदार अत अते उना दा पाई बंद, अते संगी कोड सवार, पिंडों पिंड तो रुपए, अते उत्थे दे मुखी, चौदरी, जा लंबड़दार पासों, नजराने वज्जों, सवा रुपया, गुर्दी, पेली, जा कोई होर वस्त नजर लैके, अपनी मेर दा इलान कार दता जान की, लोक हाल तक दास्देहान की सरहांद दी लडाई जित्ती जान पिछों, चाट पाट के में सिंग इदर उदर खिलर गए, अते के में हर कोड चड़ा, रात दिन कोडे सवार, वाख वाख पिंडा विच अपनी मेर जमौन लई, किदरे अपनी पेटी जा सुट दा, किदर मेयान, किदरे अपना कोई कपड़ा, जा काठी दा कोई हिसा, मालवे दा इलाका, पंजाब 55 साल होए, अग्गे बंदा सिंग ने फते कारके इथे स्तंतरता दी जोत जगाई सी, जिसनु सरदार जसा सिंग दी अगवाई विच हुन खाल से ने फेर पूरे जोबन विच भूं काड़ के हिंदुस्तान दी अजादी दा पका मुड बदा, इस विले खाल से ने जिते जिते कबजे किते उना दा मिसलवार मोटा मोटा वेरवा, लुदे आना, अमबाडा ते करनाल दियां, पहले बंदो बस्ता दियां रिपोर्टां विच दिता होया है, सरदार जस सिंग आलू वालिया चूंकी स्तंतरता दी इस लड़ाई अटे जित विच पांथ दा पात्षा, सुल्तान अलकौम अटे खाल से दा मुखी सरदार सी, अटे सुबावक तोर ते बड़ा संतोखी सिंग सी, इसलए उसने इते आप कोई इलाके नहीं मले, केवल नाम मातरही, निशानी दे तोर ते पांच पिंड नरायनगड, पड़ोग, बर्वालिया, जगराउं अटे फतेगड पर अपनी मेर रखी, शेहर सरहंद अटे इस दे चुगिर्दे दे इलाके पर कब जा, जातों शेहर सरहंद विच वजीर खान ने छोटे साहिब जादे शहीद किते सं सिंगा दे दिला विच सुबावक तोरते ही इसलिए करना हो गई होई सी, ओहो इसनो सराप्या होया, मंद पागा था समझ दे सं, अते इस दा नाव लेना भी चंगा नहीं सी समझ दे, अते इसनो गुरू मारी कार के साथ दे सं, इसलिए दे इस दी वांड वेले कोई सरदार भी इसनो लेन ले तियार नहीं सी, पर इहे आखर किसे ना किसे दे सपुर्दता करना ही सी, सो सला ए होई के शैर दे उस एक महले दे लोक जो उजाड़या नहीं सी गया, जिस सरदार दा पलाफाड लेन उस दे नाव इहे गुरू पांथवलों अरदास का देता जाए, उसन पाई बुड़ा सिंग भी इसनो राख के बहुत खुश नहीं सान, इसलिए उना ने पंजी हजार रुपया लेके इस दा परबंद दो अगस्त सन 1704 नू बाबा आला सिंग नू दे देता, दो वरे पिछों महराजा अमर सिंग ने पाई बुड़ा सिंग नू बारा पिंड आदम पूर, टोड़र पूर आधी दे के इहे शैर पक्की तरा ही लेलेया। पाल उना दी राणी माई फतेक और परसिद माई फत्तो आप कावदी सी। एहे अबादी सरहंदी महला दे नाउ नाल मशुहूर होई, अते हुन तक ओही नाउ चले आ रहा है, अते इस दे नार दे बजार दा नाउ सरहंदी बजार है। मलेर कोटला आते राए कोट छाट दिते गए। इत्थे एक गल खासत औरते जिकर करन वाली है। ओहो एहे की पावे सिंगाने दुरानिया पासो सरहंद को लेखी सी। पर सिंगा दी एहे महम केवल राज सी महम सी, जो देश नू गैर मुल्की जाबरा पासो सतनतर करन लेखी। एहे मुसल्मानी हकूमत जा मुसल्माना दे विरुद उना दे मुसल्मान होन करके उक्की ही नहीं सी इस गाल दे हुन्दे होए भी के मलेर कोटलिया ने कई वारी अते खास करके कलू कारे वेले सिंगा दा सक्त विरुद किता सी सिंगा ने मलेर कोटले दे लाके नो नहीं छेडिया पावें मलेर कोटलियां पास चोखे पंड सन पर सिंगा ने ना इस वेले कोई लालच किता हते ना ही पुराना वैर कड़न ली कोई बहना बढ़ाया उना नू याद सी के जिस वेले वजीर खान ने सरहन्द विच साहिब जाद्यानों कतल करन्दा हुकम दिता सी ता उत्थे बैठे शेर मौमद खान मलेर कोटली ने उस नू वर्जन दा जतन किता सी अते जद उस दी पेश ना गई ता उगो हां दा नारा मार के उत्थों उठ के चला गया सी इस हमदर्दी नू सिंगा ने कदी भी नहीं पुलाया इठे तक की सन उनिस संताली विच हिंदुस्तान दी वांडवेले दी हुलडबाजी विच वी खाल से ने मलेर कोटली आनू कोई तत्ती वाओ नहीं लगन दती अते पटे आले दी फौज उना दी राखी लई मलेर कोटली दे लाके विच जा पहुंची सी इसे तरह ही राय कोट दे राय इल्ले आइस वाल जो राय कला दी बांस विचो सी जिसने अपना आदमी नूरू पेज के साहिब जादियां सबंदी खबर गुरू साहिब नू सरहंदो मंगवा के दती सी किसे भी मिसलदार सरदार ने कैरी आख नहीं किती अते जगराओं दा इलाका मुसल्मान हात्मा पास पहले वांगू ही टिके रहा गुरू की चादर सरहंद दी लुट विच सिंगा नू काफी ता नहात लगा नौ लाक रुपया इस विले सरदार जसा सिंग अलू वालिये दे हिस्से आया पर सरदार जसा सिंग इस विचों एक पैसा भी अपने कोल नहीं सान रखना चौन दे उनानू पता सी के कलू कारे तो मुर्दा होया एहमद शा श्री दर्बार साहिब नू बरूद दे कुपया ना लुडा गया सी बुंगे टाद ते सन अते सरोवर गंदे मलबे अते मनुखा ते डंगरा दिया हड़िया आदी नाल पूरिया गया सी इस दी सेवा हाले तक नहीं सी हो सकी इसले सरदार जसा सिंग ने एक दिन सरबत खाल से नू इकठा कारके श्री दर्बार साहिब दी सेवा दी गलत ओर दती अते माया एकठी करन ले गुरू दे नाउ ते एक चादर बिशा दती जिस पर साबतों पहला आपने वल्लों सारे दा सारा नौ लाख रुपेया टेरी कार दता एहे चादर गुरू की चादर दे नाउ नाल मशुहूर होई अते पंज लाखतों कुझ उपर दूसरे सरदारा पासो इकठा होया एहे सारी रकम पाई देश राज बिदी चंदिये दे हवाले काद देती गई तांके दरबार साहिद दी सेवा ते लाद दती जाए चुनाची पाई देश राज ने एहे सेवा बड़ी शर्दा ते प्रेम नालने बाई अते बहुत सारे टठे होय बुंगे आदी भी उसार हुन तक असी इस किताब दे 148 बने पार चुके हैं बाकी दी किताब असी अगले पाग बिच पढ़ांगे वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फत्य